Channel study with Ashish. Uttarakhand लोक सहायक द्वारा कृषि उद्यान और पशुपालन विभाग में बम्पर वैकेंसी आई है। ठीक है, इसमें Group-C की वैकेंसी लोक सहायक करवाएगा ये। टोटल 645 645 पोस्ट हैं समूह के अंतर्गत। ठीक है, पशुपालन, उद्यान और कृषि विभाग में। ठीक है, आज विज्ञापन आज ही जारी हुआ है, अभी जारी सात तारीख, सात अक्टूबर, सत्ताईस अक्टूबर इसकी लास्ट डेट है। ठीक है, उससे पहले पहले आप इसे भर दीजिए, लास्ट डेट का इंतजार मत कीजिए, तुरंत भर दीजिए। ठीक है, देखते हैं इसमें क्या क्या, कितनी कितनी पोस्ट और क्या क्या क्वालिफिकेशन है। ठीक है, इसमें अलग अलग तरह की पोस्ट है, अलग अलग पोस्टों के लिए अलग अलग क्वालिफिकेशन है। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम इससे। पहला टोटल रिक्तियाँ हैं हमारी 645। तो सबसे पहला आता है हमारा पदनाम सहायक कृषि अधिकारी वर्ग तीन कृषि विभाग में। ठीक है, इसमें टोटल जो पोस्ट है वो है सबसे ज़्यादा तीन सौ चौवन पोस्ट है। क्या क्या इसमें विवरण है, ये आरक्षण का विवरण है कि अनारक्षण इतनी है, ठीक है ना, 214 उसमें उत्तराखंड महिला की चौंसठ होगी, ठीक है, अनुसूचित जाति की पचहत्तर है, उसमें महिलाओं की बाईस होगी, ये सब है आरक्षण के हिसाब से। उसके बाद देखते हैं हमारे क्वालिफिकेशन क्या मांग रहे हैं। ठीक है, वेतनमान हमारा पच्चीस पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ है। ठीक है ना, मैट्रिक चार लेवल की है। और शैक्षिक योग्यता मांग रहे हैं कि भारत के विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय या संस्था से कृषि में स्नातक, ठीक है ना, ग्रेजुएशन मांग रहे हैं आपसे, कृषि में स्नातक होना चाहिए आपका। ठीक है, सहायक कृषि अधिकारी Group-C के लिए। ठीक है, तो जिस जिसकी भैया सहायक कृषि अधिकारी कृषि वो बैचलर आपने कृषि से करा, एग्रीकल्चर से कर रखा है तो आपके लिए है ये। एज मांग रखी है उन्होंने twenty one to forty three, ठीक है ना, इक्कीस से इकतालीस तिरालीस वर्ष के बीच में जो जो है उनके लिए। नेक्स्ट सेकंड पोस्ट जो आ रही है वो है उद्यान पर्यवेक्षक वर्ग तीन उद्यान विभाग में। टोटल 245 पोस्ट आई है इसकी। ठीक है ना, ये आरक्षण की स्थिति होगी आपकी 130, 39, ये सब हमारा आरक्षण की स्थिति होगी। उसके बाद इसमें जो वेतनमान है हमारा पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ के बराबर है, लेवल चार की है। और इसमें जो क्वालिफिकेशन मांग रखे हैं उन्होंने बीएससी जीव विज्ञान, बीएससी कृषि या बीएससी उद्यान, ठीक है ना, तीनों में से जो भी होगा वो सब एलिजिबल है ये सब। अधिमानी भी अगर किसी के पास है प्रादेशिक सेना में तो वो भी लगा सकते हैं। इसमें भी जो एज क्राइटेरिया है वो है 21 वर्ष से लेकर तिरालीस वर्ष के बीच में। तीसरी जो पोस्ट है हमारी तीसरे तरह की वो है उद्यान निरीक्षक वर्ग दो, ठीक है ना, ये भी उद्यान विभाग में आई है। टोटल पोस्ट इसमें है सत्ताईस पोस्ट हैं। आरक्षण की स्थिति इसकी किस तरीके के है, ये है चौदह टोटल है, इसमें चार महिलाओं के लिए है, ठीक है ना। ये अलग अलग तरह के आरक्षण के आप स्थिति देख सकते हैं। उसके बाद आता है हमारा वेतनमान। वेतनमान इसका उनतीस हज़ार नौ दो सौ से लेकर बयानवे हज़ार तीन सौ तक है, ठीक है। इसमें बीएससी जीव विज्ञान मांग रखी है या बीएससी कृषि, ठीक है ना, बीएससी जीव विज्ञान हो या बीएससी कृषि, ठीक है। नेक्स्ट जो वैकेंसी है वो हमारी है पदनाम सहायक मशरूम विकास अधिकारी, सहायक मशरूम विकास अधिकारी वर्ग दो उद्यान विभाग में आ रखी है। टोटल पोस्ट इसमें है तीन, ठीक है, पद कोड जीरो जीरो फोर है। उसके बाद नेक्स्ट जो आई है इसमें क्वालिफिकेशन जो मांगा है वो है किसी मान्यता विश्वविद्यालय या संस्थान से बीएससी जीव विज्ञान समूह या बीएससी कृषि करी होनी चाहिए, ठीक है ना। नेक्स्ट पदनाम सहायक विकास अधिकारी वर्ग दो, ये वनस्पति विज्ञान उद्यान विभाग में आ रखी है। टोटल पोस्ट है उसमें तीन पोस्ट हैं, ठीक है। और इसमें जो क्वालिफिकेशन है वो आपकी है बीएससी जीव विज्ञान या बीएससी कृषि होनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट जो आ रखी है पदनाम सहायक प्रशिक्षण अधिकारी वर्ग दो उद्यान विभाग, ठीक है। तो टोटल इसमें तीन पोस्ट है इसमें भी। और इसमें जो वो है हमारी क्वालिफिकेशन वो मांग रखी है इन्होंने किसी विश्वविद्यालय या संस्थान से बीएससी कृषि या बीएससी जीव विज्ञान समूह में, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारी इसमें वैकेंसी है वो है पदनाम, वो है सहायक पौध सुरक्षा अधिकारी, ठीक है ना, सद सहायक पौध सुरक्षा अधिकारी वर्ग दो, टोटल पोस्ट है इसमें दो, ठीक है। और इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगी जा रही है वो है हमारी किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या संस्थान से बीएससी जीव विज्ञान या बीएससी कृषि, ठीक है। इक्कीस से तिरालीस वर्ष के लिए वही है क्राइटेरिया रखी हुई है। फिर है पदनाम चारा सहायक, ये पशुपालन विभाग में है, टोटल तीन पोस्ट हैं। और चारा सहायक के लिए जो हमारी वो मांगी गई है क्वालिफिकेशन वो है कि एमएससी कृषि या फार्म प्रबंधन में तीन वर्ष का अनुभव के साथ बीएससी कृषि, ठीक है ना, या तो एमएससी कृषि या फार्म प्रबंधन में, ठीक है ना, फार्म मैनेजमेंट में तीन वर्ष के अनुभव के साथ बीएससी कृषि भी हो सकती है। नेक्स्ट जो आ रखा है पदनाम चारा सहायक ग्रुप तीन पशुपालन विभाग, ये टोटल है पाँच पोस्टें आ रखी है। और जो इसमें क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो मांगी गई है बीएससी कृषि, ठीक है ना, बीएससी कृषि मांगी गई है। ने, नेक्स्ट आयु की आयु की गणना निश्चित थी, तो इन्होंने आयु की गणना एक जुलाई से करेंगे, ठीक है ना, एक जुलाई 2023 से, ठीक है। तो इक्कीस से तिरालीस वर्ष के बीच में होनी चाहिए आपकी, ठीक है, इसके बीच में होनी चाहिए। बाकी इसमें देखते हैं आरक्षण, आपको पता ही है कि थर्टी परसेंट वुमेन रिजर्वेशन तो है ही हमारे उत्तराखंड में।
उसके बाद इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है कि फ़ीस वगैरह देखते हैं, फ़ीस कितनी है। एक मिनट है, फीस संशोधन संशोधन करने की शुल्क, शुल्क जो है छूट प्रदान की गई है, ठीक है ना। तेईस सितंबर शासनादेश के आयोग की निर्णय दिनांक अनुपालन अभ्यर्थियों को परीक्षा शुल्क प्रोसेसिंग फीस छूट प्रदान की गई है, फीस नहीं है शायद, ठीक है। उसके बाद जो हम इसका देखते हैं सिलेबस, सिलेबस यहाँ होगा पे एग्ज़ाम पैटर्न किस किस बेस्ड पे है, तो ये आ गया आपका exam pattern. Exam pattern for कृषि उद्यान विभाग, पशुपालन विभाग, ठीक है ना। तो दो पेपर हैं इसमें एग्ज़ाम पैटर्न के हिसाब से देखिए आप, ठीक है। तो दो प्रश्न पत्र वन एंड प्रश्न पत्र टू। प्रश्न पत्र वन जो है वो सौ मार्क्स का है, दो घंटे का है। इसमें सामान्य ज्ञान के प्रश्न रहेंगे, सामान्य अध्ययन के प्रश्न रहेंगे और एक सामान्य हिंदी के प्रश्न रहेंगे, ठीक है ना। सौ सौ क्वेश्चन होंगे, ठीक है, और दो घंटे मिलेंगे आपको। दूसरा पेपर टू होगा, उसमें ये भी वैकल्पिक विषय ही होगा, ठीक है। इसमें क्या होगा, ये भी ऑब्जेक्टिव पेपर होगा सब, ठीक है ना, एमसीक्यू टाइप होगा। इसमें कृषि, कृषि के होगा, जीव विज्ञान और उद्यान के, ठीक है ना। आप उनमें से शायद एक ही चुन सकते हैं ना, किसी एक विषय का ध्यान। आप चाहे तो कृषि चुन लो, अगर आपने कृषि से कर रखा, आप चाहे जीव विज्ञान चुन लो तो जीव विज्ञान से कर रहा, आपने उद्यान कर रखा तो उद्यान से चुन लो। ये टोटल 200 मार्क्स का होगा और तीन घंटे का पेपर होगा, ठीक है। टोटल 300 मार्क्स का ये पूरा पैटर्न है हमारा, पेपर वन पेपर टू को जोड़ के। तो लिखा है कि सभी अभ्यर्थियों के लिए अनिवार्य है, पेपर वन तो सबके लिए अनिवार्य है। पेपर टू में दिए गए विषयों कृषि, जीव विज्ञान, उद्यान से आधारित शैक्षिक अर्हता के अनुसार किए किसी एक विषय को चयन कर सकते हैं, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग तो आपको पता ही होती है। तो ये बहुत अच्छा है किसी ने जिन्होंने बीएससी कर रही की, BSc agriculture, BH BSc horticulture, ठीक है ना, तो इनके लिए बहुत अच्छा मौका है इसमें। तो पेपर वन का उनका सिलेबस देख लीजिए, जो सामान्य ज्ञान का जो उत्तराखंड में होता ही है, उसमें सामान्य ज्ञान, सामान्य अध्ययन का, सामान्य विज्ञान और कंप्यूटर प्रश्न आधारित प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। उसमें भारत का इतिहास से लेकर राष्ट्रीय आंदोलन के बारे में, भारत की राज व्यवस्था जिसे पॉलिटी बोलते हैं, भारत का भूगोल, ठीक है, जानसी, ठीक है ना, साइंसेस वगैरह, समसामयिकी है, currentaffairs, उत्तराखंड का इतिहास, ठीक है, और उत्तराखंड की संस्कृति, ये सब पूछा जाएगा आपका। और क्या है, उत्तराखंड का भूगोल, ठीक है, और उत्तराखंड का आर्थिक और प्राकृतिक संसाधन, सामान्य बुद्धि परीक्षण, ये सब पूछा जाएगा आपसे, ठीक है। और बाकी आपका उसके हिसाब से, जो सब्जेक्ट के हिसाब से, वैकल्पिक से, अगर आप एग्रीकल्चर के लिए तो एग्रीकल्चर के हिसाब से, अगर आपका हॉर्टिकल्चर है तो हॉर्टिकल्चर के हिसाब से, ठीक है, अगर आपका जीव विज्ञान है तो जीव विज्ञान के हिसाब से। बॉटनी वालों के लिए अलग है, ठीक है, बॉटनी वालों के लिए, बॉटनी वालों के लिए अलग है, और जिन्होंने हॉर्टिकल्चर से कर रखा उनके लिए अलग है। ये देखिए बॉटनी का है, और ये है जूलॉजी वालों के लिए भी है, जो पशुपालन विभाग वाले हैं उनके लिए जूलॉजी वाले के लिए है, और हॉर्टिकल्चर का भी है इसमें शायद, एक मिनट, हाँ हॉर्टिकल्चर का भी है। तो जो अनुसार आपने जिस हिसाब की क्वालिफिकेशन आप उस हिसाब से अपनी पोस्ट पढ़ सकते हैं। तो ये बहुत अच्छा, बहुत ही अच्छी बम्पर वैकेंसी आ रही है। साढ़े छः सौ पोस्ट एक बार में उत्तराखंड में कहीं जल्दी से आती नहीं है। बहुत अच्छा मौका है जिनमें बीएससी वाले जो काफ़ी समय से वेट कर रहे थे उनके लिए बहुत अच्छा मौका है। बहुत अच्छी तैयारी के साथ आप इसकी तैयारी कीजिए एग्ज़ाम की, ठीक है ना। Okay, thank you.